नमस्कार मैं हूँ अंजली और आप देख रहे हैं BNN News तो चले शुरात करते हैं आज की प्रमुखबर से गुलाबी ठंट के बीच बनारस के घाटों की खुबसूरती और भी बढ़ जाती है ऐसा ऐसे लिए क्योंकि हर साल नवंबर से फरवरी महीने के बीच 1000 किलोमीटर का सफर तैकर विदेशी परिंदे चार महीने के लिए काशी आते हैं खास पात यह है कि चार महीनों तक काशी इन विदेशी परिंदों का हनीमून डेस्टिनेशन होता है चार महने बाद जब ये परिंदे वापस अपने वतन लोटते हैं तो अपने बच्चों को भी वो अपने साथ ले जाते हैं बियचियों में पक्षियों पर रिसर्च करने वाली प्रोफेसर चांदना हलदार ने बताया कि ठंड के मौसम में जब रूस से लगे महसागर के पूर्वी और पश्चिमी शेत्र में अत्यधिक ठंड के कारण ये विदेशी परिंदे हजारा किलोमीटर का सफर तै करके काशी आते हैं, पर्याप्त भोजन और रहने के लिए वातान उकूलत जगा की तलाश में ये काशी आते हैं, इस दौरान गंगा की लहरों में ये पक्षी अठखेलियां करते हैं और प्रजनन कर गंगा पार्रेद पर अपने अंडों को रखते हैं, फरवरी के महीने में ये के साथ वापस अपने वतन को लौट जाते हैं इस दौरान ऐसा भी देखा जाता है कि लंबे सफर के कारण इन पक्षियों के कुछ बच्चे रास्ते में ही दम तोर देते हैं खबरों में अब तक लिए बस अतना ही मिलते हैं फ्रेंसे ही किसी बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए BNN News